नमस्कार, मैं ममता वाजपेयी। चलिए आज सीखते हैं कुछ खास, कुछ नया। और ये आर्ट जो है, ये इसको हम लौकी आर्ट कह सकते हैं। हमारे जो बेलों में लौकियाँ लगती हैं उन्हें हम पकने देते हैं और उन पर हम पेंटिंग करके तरह तरह के डेकोरेटिव पीस बनाते हैं। जैसे कि ये हमने टेबल लैम्प बनाया है। जब मैंने होम डेकोरेशन के वीडियो दिखाए थे तब मेरे पास इसके बहुत सारे आर्ट पीस हैं जो मैंने आप, आपसे साझा किए थे। आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ज़रूर देख लें वो वीडियो और तब आपको पता चलेगा कि मेरे पास क्या-क्या है इसमें। तो आज मैं इसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। इस पर पेंटिंग हो सकती है जो कि मैंने परमानेंट मार्कर से की है, और आप इसमें फेविक्रिल कलर से भी कर सकते हैं, एमसील का वर्क भी कर सकते हैं, बहुत कुछ होता है इस पर, कट वर्क भी होता है। और ये मैंने लाइन ड्राइंग कर रखी है। थोड़ा सा भी अगर आपका हाथ पेंटिंग में अच्छा है तब तो आपके लिए बहुत आसान है। तो आज मैं एक बस थोड़ा सा अपना हाँ, हाँ, एक जो लौकी है उस पर करके बताऊंगी एक वैरायटी से। फिर मेरे पास बहुत सारी लौकियाँ रखी हैं, मैं तरह तरह से बताती रहूँगी आपको। तो सबसे पहले तो आप क्या करें, जो भी आप बना रहे हैं, मैं एक फिर से फोक आर्ट, मैं मधुबनी पेंटिंग बना रही हूँ और मैंने इस तरह से कागज़ पर ड्रॉ कर लिया है। बस ये गर्दन मैं चेंज करूँगी इसकी। दो तीन दिन पहले से आप थोड़ा सा पेंसिल से प्रैक्टिस कर लें ताकि लौकी पर बनाने में दिक्कत ना हो। और देखिए फिर मैंने उसी मोटिव को उसमें थोड़ा सा चेंज किया है लौकी की साइज के हिसाब से, पर बेस मैंने वो पेपर को सामने रख लिया कि कुछ इस तरह का, क्योंकि जब हम कार्बन से नहीं बना रहे हैं तो अंतर तो स्वाभाविक है क्या आएगा, लेकिन कोई बात नहीं, हम मैंने बस ये सोचा। और देखिए इसमें रबर भी काम करती है, तो आप पेंसिल से इस तरह ड्रॉ कर लें, रबर यूज़ कर लें। और एक मोटी मोटी, मतलब बहुत डार्क पेंसिल नहीं चलाएं, मैं आपको दिखाने के लिए डार्क चला रही हूँ, लेकिन बिल्कुल लाइट पेंसिल चलाएं, फिर उसके ऊपर मार्कर से काम करेंगे। ये गर्दन मैंने सीधी इसलिए की है क्योंकि मेरी लौकी लगभग सीधी है और उसका सीधे में मुझे लगता है कि लुक अच्छा आएगा। अब मैंने सबसे पतला जो पिन, जो जिसकी निब जो पिन वाली है, स्टील पिन निब है जिसकी, सबसे पतला मार्कर ले लिया। मैंने एक्चुअली सारा काम पतले मार्कर से किया है। आप जैसा डिज़ाइन चूज़ करेंगे उस साइज़ का मार्कर ले लें। और मैं इस पर धीरे धीरे ये ड्रॉ कर रही हूँ। हाँ, लौकी पर मार्कर चलाने में थोड़ी सी असुविधा होती है, उसके लिए आप पहले पेपर पे खूब प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी, आसानी से ड्रॉ हो जाएगा।
और ये आर्ट पीस एक दिन में बनकर तैयार हो जाता है, मतलब पेंटिंग आपकी एक दिन में तैयार हो जाएगी। एक चीज़ तो बताना भूल ही गई मैं कि सबसे पहले लौकी को साबुन से रगड़कर धो लिया है, वो इसलिए ताकि इस पर कोई गंदगी न रहे। और मैंने रिकॉर्ड किया था धोते हुए, पर मुझसे गलती से डिलीट हो गया। और अब मैं आपको बता दे रही हूँ, बिल्कुल जैसे बर्तन मांजते हैं ऐसे लिक्विड सोप लेकर और बर्तन मांजने वाले उससे स्क्रबर से हल्के हाथ से, ताकि स्क्रैच ना आए, लौकी धो ली, धोकर पेंसिल से ड्रॉ कर लिया मनपसंद डिज़ाइन, और फिर मार्कर से हम लाइन ड्राइंग कर रहे हैं। एक्चुअली ये भी लाइन ड्राइंग ही है और मधुबनी एक तरह की लाइन ड्राइंग आर्ट ही होती है। और लौकी पर लाइन ड्राइंग बहुत अच्छी लगती है। कुछ लोग इसे ड्रिल मशीन से होल करके भी डिज़ाइन करके बनाते हैं। कभी मौका लगा तो मैं बताऊंगी। लौकी आर्ट का ये पहला वीडियो है और मेरे पास जितने भी पीस हैं लौकी के, मैं डिफरेंट डिफरेंट वे से बनाऊंगी और सारे ही तरीके आपसे शेयर करूंगी। आपको अगर ये लगता है लौकियाँ आपको कहाँ से मिलेंगी, तो आप अपने गांव से अगर कनेक्टेड हैं तो, या आपका दूध वाला वगैरह है तो उससे कहें कि लौकी पकने दें बेल पर, तोड़े ही नहीं जब तक कि वो हार्ड ना हो जाए। और हाँ, ये देखिए, जब मैं कैमरा सेट कर रही थी तो थोड़ा दूर सेट हो गया है, तो ये मैं किस तरह फिल कर रही हूँ आपको दिख नहीं रहा, इसीलिए मैं फिर से पेपर पर आपको फिल करके बता रही हूँ कि जो मोर के पंख हैं मैं कुछ इस तरह से फिल कर रही हूँ। बहुत आसान है, ट्रेडिशनल तरीका है। बीच का पंख मैंने कैसे फिल किया ये भी देखें आप पेंसिल से क्लोजअप। फिर मैं लौकी पर फिल करते हुए भी बताऊंगी। चूँकि लौकी पर मेरा क्लोजअप नहीं आ पाया है इसलिए मैं आपको अलग से पेपर पे बहुत नज़दीक से करके बता रही हूँ। ये जो फोक आर्ट्स होती हैं बहुत सरल होती हैं, लेकिन बहुत सुंदर लगती हैं। प्रैक्टिस करेंगे तो हाथ में सफाई आ जाएगी। देखिए पेंसिल से ज़्यादा अच्छा मार्कर से बने हैं। ये देखिए अब मैं बना रही हूँ और कैमरा थोड़ा दूर हो गया है और क्लियर नहीं दिख रहा था, इसलिए मैंने आपको क्लोजअप दिखाया। उम्मीद है आपको समझ आया होगा कि मैं किस तरह फिल कर रही हूँ। और अब देखिए कैमरे का भी फोकस आया, तो अब बीच का पंख फिल हो गया और मैं साइड के पंख फिल कर रही हूँ। साइड के पंख मैं कैसे फिल कर रही हूँ ये मैं आपको पहले ही पेपर पर क्लोजअप में बता चुकी हूँ। और ये जो बाउंड्रीज़ हैं ये मैं मोटे मार्कर से डार्क कर दे रही हूँ। ऐसा इसलिए कर रही हूँ कि जब हम दूर टांगते हैं सो पीस को तो जो बारीक काम है वो दूर से उतना अच्छा दिखता नहीं है, और जितनी बाउंड्रीज हम डार्क कर देंगे तो ये उभर कर आ जाएगी, हाईलाइट हो जाएगी, बीच की जो डिज़ाइन है वो उभर कर दिखने लगेगी। पेंटिंग का ये रूल होता है कि अगर हम आउटलाइन अच्छी डार्क कर देते हैं तो अंदर का काम हाईलाइट हो जाता है, दिखने लगता है, जो कि आप अभी देखेंगे। ये देखिए नीचे के पंख मैंने कुछ इस तरह ड्रॉ किए हैं। मैं लौकी पर भी बताऊंगी, लेकिन पहले आप पेपर पे देख लीजिए बहुत आसान तरीके से। ये देखिए, आप इसे सिंगल लाइन में भी कर सकते हैं, डबल लाइन में भी। जो फोक आर्ट होती है ना, उसमें बहुत फिनिशिंग की आवश्यकता नहीं होती। फोक आर्ट का मतलब ही होता है थोड़ी सी रफ, फिर वो मधुबनी हो या वारली हो, क्योंकि उसे महिलाएं पुरा पुरातन महिलाएं बनाती रही हैं तो उसका थोड़ा सा अनफिनिश्ड टच ज़रूरी है। तो मैंने भी बहुत फिनिशिंग की कोशिश नहीं की और लौकी पर थोड़ी दिक्कत भी होती है। और ये बीच के जो बिंदु हैं ये डार्क कर दिए उसी थीम को लेके, ताकि इन्हेंस हो जाए बाकी का पार्ट, हाईलाइट हो जाए। एक्चुअली डिज़ाइन सिखाना मेरा मकसद नहीं है, मैं केवल आपको ये सिखा रही हूँ कि लौकी पर मार्कर यूज़ करके और बाद में कुछ पॉलिश जो मैं आपको करके बताऊंगी यूज़ करके किस तरह पेंटिंग की जा सकती है। डिज़ाइन ज़रूरी नहीं कि मैं मधुबनी बना रही हूँ तो आप मधुबनी बनाएं, आप अपने मनपसंद कोई भी लाइन ड्राइंग ले सकते हैं। लेकिन मैंने जो बनाया है वो किस तरह बनाया है ये मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगी। ये देखिए बीच का जो कैरी है स्ट्रेट लाइंस डाल रही हूँ और ये मार्कर पेन से बहुत इजीली हो जाता है। और वैसे तो मार्कर परमानेंट होता है, लेकिन ये और भी सील हो जाए, उड़े नहीं, इसका रंग धोने पर भी निकले नहीं, इसके लिए मैं लास्ट में वीडियो देखिए ट्रिक बताऊंगी। कुछ करना है और कुछ इस तरह से हमारी लौकी बनकर तैयार हो गई। डिज़ाइन हम इसमें और भी, जो बाकी का पार्ट प्लेन है ना, हम चाहें तो इसमें भी पूरा लाइन ड्राइंग कर सकते हैं और सर्कल सर्कल बना सकते हैं, कुछ भी। अब ये देखिए नीचे का जो पार्ट मैंने बनाया है, ये मधुबनी के रूल्स होते हैं। एक वी ऊपर की तरफ मुंह वाला, एक वी नीचे की तरफ, इस तरह भी बनाते हैं ताकि बीच में एक लाइन बनती है। ये देखिए ये देखिए, और बाकी की इन्हें हम लाइन ड्राइंग से इसमें भी, इसमें मैंने फिल नहीं की है देखिए, और कंगूरे कहते हैं इनको, ये कंगूरे इसमें फिल नहीं किए। और नीचे साइड लाइन तिरछी तिरछी करके, लाइन का कैसे इस्तेमाल किया ये आप देख लें, ये तिरछी लाइन से मैंने कवर किया है पूरा, मैं बिल्कुल डिटेल में बता रही हूँ। और इसमें एक कंगूरे मैंने फिल कर दिए, लेकिन सारे डिज़ाइन उसमें, उसमें डिज़ाइन में कंगूरे कंगूरे लाइन ड्राइंग मधुबनी वही होती है, बिल्कुल कठिन नहीं है, आप बनाकर देखना, एक दिन में ये आर्ट पीस बन जाता है। और ये किसी भी लकड़ी के टुकड़े पर भी बन सकता है, और मैं लकड़ी के टुकड़े पर भी बनाकर बताऊंगी आपको। अब बात आती है कि ये सील कैसे किया जाए। इसे आप खड़ा भी रख सकते हैं और इसे आप ऐसा लिटा कर और दो हुक लगाकर, जैसे कि हम किसी तस्वीर में लगाते हैं दीवार पर टांगने के लिए, ऐसे दो हुक लगाकर, जो मैं बाद में कभी लगाऊंगी, आज तो मेरे पास थे नहीं, तो दो हुक लगाकर एक यहाँ और एक उस तरफ, एक डोरी बांधकर हैंग कर सकते हैं वॉल पर टंगी हुई आड़ी पूरी नाव की तरह, और मोर हमारी पूरी दिखेगी। ये देखिए डंठल को मैंने चोंच बनाया है और वो चोंच बड़ी अच्छी भी लग रही है। ये देखिए नीचे मैंने फिर वही सर्किल लिए हैं, ये मैंने चोंच इसमें रंगी नहीं है, बाद में मैंने ब्लैक कर दी। इस डंठल की चोंच बनाने को ध्यान में रखकर ही मैंने उस पिकॉक की गर्दन सीधी की, अदरवाइज मैं इसकी गर्दन मोड़ सकती थी। अब ये हमने लिया एशियन पेंट का टच वुड, वुड पॉलिश, और एक छोटा सा टुकड़ा कॉटन के कपड़े का, उसे तीन चार तह में मोड़ लिया और उसे हम मोड़ कर इससे हल्के हाथ से पॉलिश करेंगे। मैं पॉलिश करके भी बताऊंगी, अभी मैं आर्टिफिशियल बता रही। मान लीजिए ये पॉलिश और डिप किया और इस तरह लौकी पर ऐसे हल्के हाथ से फेरना, रगड़ना नहीं है। रगड़ने जिस तरह हम नेल पॉलिश नेल्स पर लगाते हैं ना ब्रश से, आप समझ लीजिए कपड़े का ब्रश है। और अब देखिए मैं ये कर रही हूँ, ये डिब्बी में ऐसे डिप किया और नेल पॉलिश में हम जैसे बार बार ब्रश नहीं फेरते ना, ये असल में मेरा फोकस कैमरे का गड़बड़ हुआ इसलिए ऊपर का पोर्शन नहीं दिख रहा है, लेकिन मुझे लगता है आप समझ गए होंगे। जिस तरह नेल्स पर नेल पॉलिश लगाते हैं ब्रश से, ऐसे कपड़े का टुकड़ा ब्रश है और एक बार लगाने के बाद बार बार जब वो ड्राई होने लगे ना पॉलिश, तब दोबारा नहीं फेरना, नहीं तो निशान आ जाएंगे, जैसे कि नेल पॉलिश में आ जाते हैं। आप बिल्कुल नेल पॉलिश को याद रखें और उसी तरह से और बहुत थिक लेयर भी नहीं लगाएँ और बहुत पतली लेयर भी नहीं लगाएँ। ज़्यादा रगड़ेंगे तो कई बार मार्कर का कलर फेड होने लगता है पॉलिश के साथ। और हम एक लेयर लगाकर सूखने रख देंगे पूरे एक दिन के लिए। दूसरे दिन फिर एक कोट कर देंगे, तीसरे दिन आप चाहें तो फिर एक कोट कर देंगे। तो एक मोटी लेयर लौकी पर टचवुड की आ जाएगी और फिर ये कलर सील हो जाएगा और एक शाइनिंग, बहुत ही खूबसूरत शाइनिंग आ जाएगी। मेरी इस लौकी पर अभी सिंगल लेयर ही है। मैं अब दो दिन बाद आपको फिर कभी किसी वीडियो में दिखाऊंगी इसे, तब इसमें और ज़्यादा चमक होगी। ये सिर्फ एक कोड है और एक कोड में ही इतनी अच्छी चमक रही है ये लौकी। और आपको ये आर्ट कैसी लगी सच बताइएगा। और हाँ, अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें। कैसे लगते हैं मेरी वीडियो वो भी कमेंट करके बताएं। मेरे पास बहुत सारी लौकियाँ रखी हैं और अगर आपको ये आर्ट सच में अच्छी लगेगी और आप कहेंगे कि मैं और कई तरह से, जैसे कि एक्रेलिक पेंट से या एमसील वर्क से या ड्रिल करके, जितनी तरह से ये बनती है, अगर आप कहेंगे तो मैं हर तरह से एक एक पीस आपको करके बताऊंगी, लेकिन बताऊंगी तभी जब आप कमेंट करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।